शुक्रवार के दिन आइए बनाते हैं ये लक्ष्मी जी के भोग की थाली, जिसमें बनाए हैं मैंने बेसन गट्टे, पराठे, MakhaneKiKheer और आटे की पंजीरी। तो सबसे पहले तैयारी कर लेते हैं बेसन गट्टे की, जिसमें मैंने लिया है बेसन, डाला है जीरा, अजवाइन, हल्दी, हरा धनिया, लाल मिर्ची पाउडर और ये बेकिंग सोडा, जिससे गट्टे बहुत सॉफ्ट बनेंगे। ऐड किया है नमक और क्योंकि प्रसाद बन रहा है तो खाना बनेगा घी के अंदर। घी को मेल्ट कर लिया है और इसके अंदर हम तेल की जगह डालेंगे घी मोमन के लिए और इसको गूँथ लेंगे। यहाँ रख देते हैं पानी गर्म होने के लिए। आटा गूंद गया है, हाथ ग्रीस करके गट्टे बना लेंगे और इन्हें ऐड कर देंगे बॉईल हुए पानी के अंदर। जब ये गट्टे बन जाएंगे तो ये अपनी आप ही पककर ऊपर आ जाएंगे पानी के, तो हम इनको निकाल लेंगे। आटा गूंद लेते हैं पराठे के लिए। अब लक्ष्मी जी का भोग है तो आटे के अंदर हल्दी ज़रूर डलेगी क्योंकि उन्हें हल्दी बहुत पसंद है। गट्टे पक चुके हैं, इन्हें निकाल लीजिए और हमारा पराठों के लिए आटा भी लग गया है। गट्टे का पानी हमने अलग रख दिया है क्योंकि ग्रेवी बनाने के लिए हम उसे ही यूज़ करेंगे। चलिए मसाला तैयार करते हैं। घी, घी के अंदर जीरा, हींग और ये टमाटर, प्याज लहसुन कुछ नहीं डलेगा क्योंकि प्रसाद है। अब डालेंगे नमक टमाटर के ऊपर ताकि टमाटर जल्दी पक जाए। अब कढ़ाई को रख देंगे दूसरे बर्नर के ऊपर क्योंकि यहाँ पर हम तैयारी करेंगे खीर की। लिया है एक चम्मच घी, उसके अंदर डाले हैं मखाने। मखाने को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। साथ साथ ध्यान रखेंगे अपने गट्टों का मसाले का भी, और फिर इनको दरदरा पीस लेंगे। फिर एक चम्मच घी लेकर इसके अंदर कुछ ड्राई फ्रूट्स रोस्ट करेंगे। ये लीजिए, इनको साइड में रख देते हैं। आप देखते हैं गट्टे का क्या हालचाल है। टमाटर हमारे ऑलमोस्ट पक गए हैं, पाँच मिनट और रखेंगे। तब तक यहाँ पर सारे बेसिक मसाले डालकर और साथ में डालेंगे किचन किंग मसाला और उसी गट्टे वाले पानी में घोल लेंगे और ये ऐड कर देंगे। इसको पकाएंगे पाँच मिनट तक कवर करके और अगर ज़रूरत लगे तो वही गट्टे का पानी ऐड कर देंगे। और यहाँ पर हम कट कर लेते हैं गट्टे और जब तक इस मसाले को कवर होकर पकने देंगे। गट्टे हमने कट कर लिए हैं। अब गट्टों को फ्राई कर लेते हैं। एक चम्मच घी के अंदर डालेंगे गट्टे और इनको बहुत अच्छे से फ्राई कर लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। ये लीजिए, गट्टे हमारे फ्राई हो गए हैं और हमारा मसाला भी यहाँ ऑलमोस्ट पक चुका है। अब ग्रेवी को गाढ़ी करने के लिए मैंने यहाँ लिया है दो चम्मच बेसन, उसके अंदर डाला है गट्टे का पानी और मिक्स करके स्लेरी इसके अंदर ऐड कर दूँगी और इसको बहुत अच्छे से पकाऊंगी। पाँच से छः मिनट तक कवर करके इसको पका लेंगे और फिर ऐड करेंगे इसके अंदर हम दही। दही ऐड करने से पहले गैस की फ्लेम लो कर दीजिएगा ताकि दही उसके अंदर फटे नहीं। अब दही को ढककर छः से सात मिनट तक पका लेंगे। ऐड करेंगे पानी गट्टे वाला ही और इसको बॉईल होने देंगे। जैसे ये बॉईल हो जाएगा हम ऐड करेंगे इसके अंदर गट्टे और ये लीजिए हमारे GatteKiSabzi सब्जी तो अब एकदम रेडी है। इसको अब हम साइड में रख देते हैं और यहाँ पर तैयारी करते हैं पंजीरी के प्रसाद की। लिया है मैंने घी, घी के अंदर डाला है आटा और आटे को गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छी तरीके से भून लेंगे। भूनने के बाद इस आटे को अलग निकाल लेंगे। ध्यान रखिएगा आटा जले नहीं। इसके अंदर मैं ऐड करूँगी बूरा, आप चाहें तो पिसी हुई चीनी या शक्कर भी ऐड कर सकते हैं। और हमारा पंजीरी का प्रसाद रेडी है। खीर बनाते हैं। लिया है दूध, दूध के अंदर जब एक बॉईल आ जाएगा तो ऐड करेंगे इसके अंदर अपने ग्राइंड किए हुए मखाने और साथ में ही रोस्टेड ड्राई फ्रूट्स और ग्रेटेड कोकोनट भी। अब ऐड होगी इसके अंदर चीनी और ये लीजिए हमारी खीर भी एकदम से बनकर रेडी है। तो चलिए लगाते हैं भोग की थाली। ये हैं गट्टे और HaldiWaleParathe, साथ में ही पंजीरी का प्रसाद जिसमें केले डालना मत भूलेगा और MakhaneKiKheer तो माँ को पसंद है।